Acidity, ये नाम सुनते ही हमारे दिमाग में क्या आता है कि ठीक है acidity मतलब सीने में जलन हो रही है और कोई गोली वोली लेके ठीक कर लेते हैं। ऐसा मैं भी सोचता था। 2014 और 15 के पहले मेरा भी यही सोचना था कि बस acidity मतलब वही जलन होती है, हमें भी होती है, आप में से बहुत सारे लोगों को लाइफ में कभी ना कभी acidity हुई होगी और acidity होने पे बस कोई गोली वोली खा लो ठीक हो जाएगा, ऐसा मेरा भी मानना था। फिर 2014-15 में मैंने एक लेक्चर अटेंड किया एक ऐसे डॉक्टर का जिन्होंने ये समझाया कि acidity कोई छोटी मोटी बीमारी है नहीं, ये इतनी बड़ी बीमारी है कि आप सोच भी नहीं सकते। और उस दो घंटे के बाद मेरे दिमाग या मेरी जो बुद्धि है उसे समझ में आया कि acidity एक छोटा सा नाम होकर भी कितनी सारी बीमारियां पैदा कर सकता है। तो आज मेरा भी भरोसा है कि अगर आप ये दो घंटे शांत बैठ के जो भी हमारी चर्चा होने वाली है सुनेंगे तो इस वीडियो के अंत तक आप समझ जाएंगे कि acidity कोई छोटी मोटी चीज़ है नहीं। तो चलिए आज आपको मिलाते हैं आयुर्वेद के राष्ट्रीय गुरु Dr Mahesh Thakur सर से। सर का 30 साल का एक्सपीरियंस है आयुर्वेद का। 30 साल से वो बहुत सारे अलग अलग टाइप के रोग जो भी बीमार लोग आते हैं उन्हें ठीक कर रहे हैं। सर 30 साल से अनेक बहुत अलग अलग बीमारियों के उनके पास पेशेंट आते हैं और उन्हें वो ठीक भी करते हैं, कमाल का रिजल्ट देते हैं। और acidity पे मैं जितने भी डॉक्टरों को जानता हूँ या जितने भी लोगों को जानता हूँ उस पर अगर कोई सबसे बेस्ट समझा सकता है, सिखा सकता है, उस टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर सकता है, तो मेरी नज़रों में तो इन सर के अलावा ऐसा कोई भी व्यक्ति है नहीं। तो चलिए आज आपको मिलाते हैं हमारे पहले आयुर्वेद के पॉडकास्ट में Dr Mahesh Thakur सर से, और आज हम बात करेंगे acidity के 100 सबसे बड़े सवाल और उनके जवाब जानेंगे सर के साथ। नमस्ते सर।
नमस्ते।
नमस्कार सर। तो सर, जैसे कि acidity पे आपने हमारी आंखें खोली थी 2015-16 में चिकित्सा तत्व दर्शन के लेक्चर्स में, तो sir
बिल्कुल बिल्कुल, यस यस यस। तो मैं यही आपको कहना चाहूँगा अरुण जी कि हमारे मेडिकल फील्ड में ना जितने मुँह उतनी बातें रहती है और इतने सारे यूट्यूब पे चलते रहते हैं, लेकिन मैं आपकी सराहना करूंगा क्योंकि आपके यूट्यूब से जो भी आपने प्रसारित किया है वो सही मायने में शास्त्रीय ढंग से आपने रखा है जनता के सामने। इसके लिए मैं आपको अभिनंदन देता हूँ।
thank you sir. Uh, sir acidity से शुरू करते उस टाइम पे जो मेरा थॉट था, आज ही आज भी बहुत सारे लोग का ऐसा थॉट होगा कि सर ये बीमारी तो छः सेकंड में ठीक हो जाती है, जलन हुई कुछ भी सोडा वोडा ले लो छः सेकंड में ठीक हो जाती, तो इतनी सारी चर्चा और इतनी आयुर्वेद की बात करने की ज़रूरत क्या?
क्या आपको लगता है कि छः सेकंड में ठीक होती है?
क्या जनता को क्या लगता है? और ऐसे होता तो क्या ये ड्रग्स की जो बढ़ती हुई जो खप हो रहा है जो मार्केट में, वो चलता ही जा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि छः सेकंड में भले सिम्टोमेटिक रिलीफ यानी लक्षणों से मुक्ति मिली हो किसी रुग्ण को, लेकिन क्या वो पूरी तरह से इस व्याधि से मुक्त हुआ? ऐसे पेशेंट हमें मिलते हैं, हमारे तीस साल में मिले हैं कि जिनको पूरी तरह से फ़ायदा नहीं हुआ। और इसीलिए आयुर्वेद का दृष्टिकोण समझाना और समझा के लेना ज़रूरी है कि आयुर्वेद सही मायने में क्या सोचता है अम्लपित्त के बारे में। और आयुर्वेद का दृष्टिकोण यह भी है कि आप दवाइयों से मुक्ति पाओ और बीमारी से भी मुक्ति पाओ। आप दवाइयाँ लेते रहो और बीमारी ठीक होती रहे, ऐसे मत, ऐसे ऐसे आयुर्वेद का सोचना नहीं है। ऐसा है, मतलब आयुर्वेद दवाइयाँ, आयुर्वेद की दवाइयाँ भी आपको ना लेने पड़े। कई बार तो हम दवाइयों से बिना भी ट्रीटमेंट करते हैं, उसके पेशेंट के हेतुओं को ठीक करते हैं, उनको बोलते हैं ये परहेज करो बीमारी ठीक हो जाती है। ऐसे भी हमने पेशेंट देखे।
बढ़िया। सर, आपने एक शब्द यहाँ पे संस्कृत का बोला हेतु, तो ये हेतु का मतलब होता क्या है और आपने जो अपनी तीस साल की आपकी प्रैक्टिस है तो वो कौन सी ऐसी सर चीज़ें हैं जो आपने देखा है कि ज़्यादातर लोग वो गलती करते हैं और उनको acidity होता है?
मतलब ये है कि हेतु का सही मायने में अगर आप अर्थ जानना चाहते हो तो आज की भाषा में इसको कॉजेस कहते हैं कि अम्लपित्त किस किन कारणों की वजह से होता है, किन कारणों की वजह से होता है। तो हमारी जो काश्यप संहिता करके जो अति प्राचीन ग्रंथ है, जो कि जिसकी ईसा पूर्व छठी सदी में जिसका निर्माण हुआ था, तो काश्यप ऋषि ने उसको लिखा था। तो उन्होंने वहाँ पे अम्लपित्त का उल्लेख एक बड़े चैप्टर में किया हुआ है और उन्होंने बहुत विस्तृतता से अम्लपित्त के हेतुओं के बारे में बताया है। और उसमें गोरस से लेके मद्य तक, यानी कि दूध से लेके दुग्धजन्य पदार्थों से लेके मद्य तक, पोहे से लेके चौली तक, इन पदार्थों का वर्णन किया हुआ है। और अध्यशन है, विषमाशन है, विरुद्धासन है, परिता परिषितासन है, ऐसे सारे हमारे खाने के गलत आदतों का भी उल्लेख किया हुआ है। मानसिक अपना हमारे जो कारण रहते हैं उनका उल्लेख किया हुआ है। तो इसी तरह से विस्तृत रूप से वहाँ पे उल्लेख इसका हुआ है। तो हेतुओं का बहुत बड़ा इसमें देन है अम्लपित्त व्याधि निर्माण करने में।
सर, बहुत से आपने संस्कृत के वर्ड यूज़ किए, विषमासन, अध्यशन, सर इन सब का मतलब क्या होता है?
इनका मतलब ये होता है, अशन का मतलब है खाना और खाने की बुरी आदत है।
ओके। हम्म
इसका मतलब ये हुआ कि अध्यशन यानी एक बार आपने खाया पेट भर के और उसकी बार किसी ने आपको बोला कि अरे भाई ये नया ये लाया हुआ है आइसक्रीम, अभी खाओ, तो आपने खा लिया।
हम्म
तो विद्याद अध्यशनम भूयो भुक्तस्योपरि भोजनम, यानी कि खाने के बाद फिर से खाना, आदमी का दो चीज़ों से पेट नहीं भरता, एक पैसे से और खाने से। <laughs> तो ये बात इसमें इसे अध्यशन कहते हैं। और विरुद्धासन, विरुद्धासन का मतलब है कि ऐसी दो चीज़ों को मिलके मिला के खाना जिनका संयोग शरीर के लिए विष समान है, उनको खाना। या पर्युषिताशन या पर्युषितान्न खाना, बासी खाना, जैसे कि खाना बना बना लिया दो दिन पहले, फ्रिज में रखा है, उसको बार बार गर्म किया है, वो खाया, ऐसे खाना। अजय अपक्वाशन का मतलब है पूरी तरह से जिसको पकाया नहीं गया ऐसा खाना खाना, जिसका एक अत्यंत सुलभ उदाहरण है फ्राइड राइस, जो कि अच्छी तरह से पकाया हुआ नहीं रहता, आधा पका चावल। इस तरह के खाना जो हम खाते हैं उस वजह से अम्लपित्त की निर्मित होती है, ऐसे हमारे पुराने ग्रंथकारों का कहना है। आज भी हमें प्रैक्टिस में ये सब हेतु दिखते हैं।
सर, ये आपने दो तीन बार अम्ल पित्त शब्द यूज़ किया, इस शब्द का मतलब क्या केवल acidity होता है या आयुर्वेद में इसके बारे में और भी कुछ डिटेल बोली है?
हाँ, हमारा अभी थोड़ी देर पहले हमारा डिस्कशन हुआ था, तो मैंने आपको बताया था कि हमारा पूरे विश्व में अम्लपित्त ये टर्म सबसे पहले कॉइन यानी कि किसने सामने रखा पूरे विश्व के सामने, वो चरक संहिता में आया हुआ है।
चरक संहिता में।
हाँ, तो चरक संहिता में जिसका जिसका लेखन आत्रेय ऋषि के जो प्रतिभावान शिष्य थे अग्निवेश, उन्होंने किया है। और इसका भी जो काल है वो ईसा पूर्व सात सात छः या सातवें सदी में है। और उन्होंने अम्लपित्त का इस शब्द का जिक्र वहाँ पे किया हुआ है। और वो कहते हैं कि घोरम अन्न विषम चयत संसृज्यमानेन पित्तम अम्लपित्तम जनयति, यानी कि क्या कि ये जो अन्न हम खाते हैं अगर ये ठीक तरह से उसका हाजमा नहीं हुआ, अगर वो अच्छी तरह से उसका पचन नहीं हुआ, तो बिल्कुल वो या वहाँ पे पड़ा हुआ रहता है, और ये पड़ा हुआ जो अन्न है वहाँ पे वो सड़ जाता है और उससे आम की निर्मित होती है। ये आम एक बहुत बड़ी संज्ञा आयुर्वेद में उसका उल्लेख किया हुआ है। और वो आम यानी कि अपाचित अन्न, और अपाचित अन्न का अगर वहाँ पे जो हमारे आमाशय में पेट में पित्त है जो स्वाभाविकता वहाँ पे है, तो उसका आम के साथ संयोग हो जाता है। और ये आम के साथ पित्त का संयोग हो जाने से जो व्याधियाँ निर्माण होती है उनकी लिस्ट बताई गई और उसमें अम्लपित्त का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया। तो यह हमारी धरोहर है कि हम व्याधि का नाम बताते हैं, वो किस वजह से होता है वो बताते हैं, और पूरी शास्त्रीय फ्रेम में पूरे व्याधि का वर्णन करते हैं हम।
सर, आपने हेतु में बोला कि मतलब ऐसे कारण जिसे लोग करते हैं और बीमार होते हैं, उसमें सर आपने एक विरुद्ध अन्न शब्द बोला, तो वो विरुद्ध अन्न शब्द का मतलब क्या होता है और ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो आप देखते हैं कि लोग वो विरुद्ध अन्न वाली चीज़ें जो गलती है वो लोग अपनी डेली लाइफ में करते हैं?
मैंने आपको अभी बताया था कि काश्यप संहिता में भी इसका उल्लेख हुआ है। वैसे और एक ग्रंथ हमारा है माधव निदान, और वो सातवें आठवें शतक में, सदी में वो, वो लिखा गया, और वहाँ पे अम्लपित्त के जो हेतु बनाए बनाए बताए गए हैं उसमें शुरुआती विरुद्ध अन्न से की गई है। तो ये विरुद्ध अन्न होता क्या है, आपका प्रश्न है। तो विरुद्ध अन्न ये चीज़ है कि दो ऐसे पदार्थ या ऐसी क्रियाएं जो एक साथ आने पे गलत असर शरीर पे करेगी, व्याधि को जन्म देगी, ऐसी चीज़ें एक साथ खाना बिल्कुल अच्छा नहीं है, ऐसा आयुर्वेद कहता है। और हम आज के ज़माने में भी ऐसे रुग्ण देखते हैं कि जो विरुद्ध अन्न खा रहे हैं और, और बहुत बड़ी बड़ी बीमारियां ऑटोइम्यून डिसीजेज जैसी बनती है, पनपती है शरीर में। तो इसमें एक सिंपल सा उदाहरण है इसका कि दूध और फल साथ में खाएं, जो खाते हैं लोग मिल्क शेक जैसे बना खाते हैं या स्मूदी बनाते हैं, तो ये सब एप्पल, केला, पेड़, ये सब साथ में मिलाना, दूध मिक्स करना उसमें, तो ये गलत है और उससे उसके उससे शरीर में विषजन्य आम की निर्मित होती है और ये प्रमुख कारण अम्लपित्त का है। उसी के साथ लोग बहुत खट्टी और नमक वाली चीज़ों के साथ भी दूध लेते हैं।
जैसे कि
तो जैसे कि आप एक बहुत महाराष्ट्र में यहाँ पे एक चलन है, वो है चाय और रोटी का, चाय चपाती का।
चाय चपाती,
तो ये चाय चपाती जो लोग लेते हैं ना, तो उसमें रोटी में नमक डालते हैं, तो ये चाय चपाती खाना भी विरुद्ध अन्न है। अगर आप इसको इस ब्रेकफास्ट को करना चाहते हो तो रोटी में नमक ना डालें तो विरुद्ध अन्न नहीं होगा। बहुत बार लोग क्या करते हैं कि खाना खाते हैं और वो खाने में सब तरह के व्यंजन होते हैं, जैसे कि नमक है उसमें, खटाई है, उसके ऊपर दूध पीते हैं थोड़ी देर के बाद, आधा घंटे के बाद, क्योंकि लोगों को खाने का और सोने का भी समय नहीं है, तो रात को दूध पीना है तो पी लेते हैं और तुरंत बाद खाने के, तो उसी से भी विरुद्ध अन्न हो जाता है। बहुत सारे लोग दूध और खिचड़ी खाते हैं, तो, तो हाँ, तो ये भी एक विरुद्ध अन्न का प्रकार है।
गुजरात में।
कर्नाटक में दही और दूध और चावल खाते हैं, ये भी एक विरुद्ध अन्न का प्रकार है। तो इस तरह से खटास और नमक वाली चीज़ें, फल, ये सब दूध के साथ खाना बिल्कुल गलत है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पार्टीज़ में जाते हैं, होटल में बैठते हैं, पार्टी करते हैं, वहाँ पे चिकन विकन सब खाते हैं, यानी कि नॉनवेज खाना खाते हैं, और उसे जलन होगा, acidity तो होगी ही, ये तो पता ही रहता है। तो फिर अपने वाइफ को फ़ोन करते हैं और बोलते हैं कि ठंडा दूध रखना, तो घर में आते हैं तुरंत ठंडा दूध पी लेते हैं। तो मांसाहार करने के बाद दूध पीना ये भी एक एक अन्न है।
विरुद्ध
या बहुत सारे आप देखते हो रेसिपी शोज़ में जिसमें लोग दूध डाल के, दही डाल के बहुत सारे रेसिपीज़ बनाते हैं, तो ये साथ में मिलाना ये भी एक बहुत ही बड़ा विरुद्ध अन्न का उदाहरण है। और ये विरुद्ध अन्न लेते रहने से शरीर में जो भी बीमारियां होती है उसकी बहुत बड़ी लिस्ट चरक संहिता में दी गई है और इसकी शुरुआत इनफर्टिलिटी से की है चरक में। कि हाँ, इनफर्टिलिटी तो शांड्य यानी नपुंसकता, यानी कि आप आपका प्रजोत्पादन नहीं कर सकते, इस इस हद तक विरुद्ध अन्न का असर शरीर में होता है।
विरुद्ध अन्न और इनफर्टिलिटी।
ये जनता को जानना जरूरी है। और उसी से अम्लपित्त भी होता है। कमिंग टू our topic, क्या अम्लपित्त होता है, तो ये विरुद्धासन नहीं करना बहुत जरूरी है। विरुद्धासन यानी सिर्फ खाने की बात है ऐसे नहीं, विरुद्ध विहार भी होता है।
अच्छा,
विरुद्ध विहार ये होता है कि लोग खाने के बाद में स्नान करते हैं, खाने के बाद में टब बाथ में जाते हैं, रिसोर्ट में जाते हैं, रिसोर्ट में जाते हैं तो ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर स्विमिंग पूल में जाते हैं, टब बाथ में बैठते हैं। तो अम्लपित्त में अवगाह करना, बहुत ज़्यादा अवगाह करना, अति स्नान करना, ये भी हेतुएं बताए गए। तो इसके ऊपर ध्यान देना जरूरी है।
तो सर ये कई लोग आजकल जिम का बहुत कल्चर चल रहा है और कई लोग प्री वर्कआउट के तौर पे प्रोटीन, केला, दूध, चाय ये खा पी के तुरंत व्यायाम चालू कर देते हैं। क्या ये भी विरुद्ध अन्न है या acidity करता है?
बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है, क्योंकि बहुत पेट भर खाने के बाद उसके बाद में व्यायाम करना ये तो गलत चीज़ आयुर्वेद में बताई गई है, तो इसके बारे में ध्यान रखना चाहिए। एक बात तो ये है। और व्यायाम करने के बाद, एक्सरसाइज करने के तुरंत बाद भी आप अगर ये दूध और केला जैसे या अंडा और दूध ऐसे साथ में खाते हो तो ये विरुद्ध अन्न है। हम क्या बताते हैं लोगों को कि आप दूध में थोड़ा सौंठ पाउडर, हल्दी पाउडर ऐसे डालिए, दूध पीजिए और फिर एक्सरसाइज करने को जाइए। वहाँ पे एक घंटा बताइए, एक्सरसाइज अपने खूब करिए, उसके बाद में घर में आने के बाद ये केला अंडा वो खाइए। तो बीच में अंतर रखिए, तो आपको स्वास्थ्य भी मिलेगा, एक्सरसाइज भी आपकी अच्छी होगी, विरुद्ध अन्न भी नहीं होगा।
सर दूध पी के व्यायाम कर सकते हैं?
थोड़ी मात्रा में दूध पी के कर सकते हैं ज़रूर, लेकिन ज़्यादा हेवी खा के नहीं, लिक्विड आप ले सकते हो।
ठीक। सर आपने बोला कि काश्यप संहिता में जब वो acidity की बात करते हैं तो सबसे पहला ही उन्होंने विरुद्ध अन्न शब्द बोला है और आपने माधव निदान में, और आपने बहुत सारे उसके एग्जाम्पल्स भी बताए।
दो निदान में बोला है।
सर एग्जैक्टली होता क्या है अगर विरुद्ध अन्न खाते हैं तो ऐसा शरीर में होता क्या है कि जिससे acidity हो जाती?
तो विरुद्ध अन्न लेने से शरीर में जो चीज़ बनती है उसे आम कहते हैं, और ये स्पेसिफिकली आम जो है ये आम विष स्वरूपी होता है।
सर हाँ मतलब मैंगो।
हाँ, आम का मतलब ये आम वाली चीज़ नहीं है, ये खास चीज़ है। और ये इसको जानना ज़रूरी रहता है कि आम यानी क्या, आधा पका अन्न।
जिसका हाजमा नहीं हुआ, जिसका डाइजेशन नहीं हुआ, ऐसा अन्न जो हमारे पेट में पड़ा रहा है, जिसका पचन होना चाहिए दो घंटे में, अढ़ाई घंटे में, वो हुआ नहीं है, पड़ा हुआ रहा। और फिर बाद में एक दूसरी बात भी है कि ये जो अन्न जो है ये धीरे धीरे बाद में पच भी जाता है, उसको थोड़ा समय लगेगा, लेकिन पाँच घंटे के बाद या तीन घंटे के बाद जो आहार से उसका आहार रस का निर्माण होता है और आहार रस से ही शरीर की पुष्टि होती है, ठीक है। तो ये आहार रस जो है वो उसी को आम कहते हैं, जो का उसका दूसरा स्टेज है। मतलब जो आहार रस बनना चाहिए वो अच्छी तरह से नहीं बना, क्योंकि अन्न जो है वो अच्छी तरह से बचा नहीं, इसके लिए उसका जो आहार रस बना वो भी ठीक तरह से नहीं बना और उसी को आम कहते हैं। और ये आम जो है आहार रस तो बन गया तो वो शरीर में फैलता है और शरीर में फैलने से ये विष स्वरूपी आम शरीर में जाके बहुत सारी बीमारियों को बाद में निर्माण करता है।
सर, आपने acidity के कारणों में चाय चपाती शब्द का एक विशेष करके आपने बोला कि लोग ये गलती करते हैं, पर सर हम महाराष्ट्र में तो देखते हैं कि लोग मतलब जन्म से लेके मरने तक कई लोग चालीस चालीस पचास पचास साल तक चाय चपाती खाते हैं। कुछ को होती है, कुछ को नहीं होती।
और वो कुछ होता भी नहीं है।
हाँ, कुछ को होता है, कुछ को नहीं होता, ऐसा क्यों?
ऐसा है तो आयुर्वेद में एक सात्म्य करके शब्द आया हुआ है, सात्म्य। इसका मतलब है कि अगर आप बचपन से अगर कोई ऐसी चीज़ गलत भी हो अगर कर रहे हो तो आपके शरीर को उसकी आदत पड़ जाती है। और शायद आपका अगर अग्नि अच्छा हो, तरुण वय हो, आप एक्सरसाइज कर रहे हो, तो इस तरह के शरीर को बीमारियों में कन्वर्ट करने वाले आम की निर्मित नहीं होती, ऐसे भी हमारे ग्रंथकार कहते हैं।
तो जरूरी नहीं कि जो सब चाय चपाती लेते हैं उनको हो।
हाँ, नहीं है, लेकिन लेकिन उन, उनको आ, उनका अग्नि अच्छा होना चाहिए, मतलब भूख अच्छी होनी चाहिए। दूसरी बात, उनका एक्सरसाइज अगर वो करते हैं तो ये कम होने की संभावना रहेगी। ऐसे कुछ चीज़ें बताई गई है। और सात्म्य की बात की गई कि ये आप अगर बचपन से रह रहे तो वो सात्म्य हो जाता है। लेकिन फिर भी वैद्य के पास आने के बाद अगर वैद्य को लगे कि अगर ये चीज़ आपके बीमारी के कारण है तो फिर आपको वो बंद करनी पड़ेगी। और हम ये आग्रह करके कहते हैं कि आप ये प्लीज़ बंद कीजिए।
सर, acidity जो बीमारी देखी जाती है वो सबसे ज़्यादा सुबह के टाइम पे देखी जाती है कि लोग उठते हैं और उनको सीने में जलन वलन ये सब चालू हो जाती। क्या सुबह की भी कोई गलतियां हैं जो आपने अपने प्रैक्टिस में देखा है जिससे लोगों को acidity बहुत ज़्यादा होती है?
सुबह का नाम आप लेते हो, गलतियाँ रात की है।
गलतियां रात की है। अच्छा
तो गलतियाँ रात की इसलिए कि आप रात को देर से भोजन करते हो। आयुर्वेद में बताया गया है कि आप साढ़े सात आठ बजे के बाद भोजन ना करें तो अच्छा है। अगर आप रात का भोजन बहुत, और क्या करते हैं लोग घर में पहुंचते हैं और बीबियाँ हैं, माएँ हैं, वो पूरे चाव से खिलाती है लोगों को, तो पूरा खाने की थाली जो है वो पूरे भर के परोसते हैं, तो खाना ज़्यादा ही जाता। तो ज़्यादा मात्रा में खाना अगर आपने रात को खा लिया आयुर्वेद ये कहता है कि अगर आपने ज़्यादा मात्रा में रात को खाना खाया है और अगर वो सुबह में पच नहीं पाया तो आपको सुबह का ब्रेकफास्ट नहीं करना चाहिए।
नहीं करना।
ये आयुर्वेद बताते हैं, आयुर्वेद में बताया गया है, ये चरक संहिता में ग्रहणी अध्याय में ये बताया गया है खास करके कि आप सुबह का ब्रेकफास्ट ना करो, देखो कि रात का हमें अन्न अच्छी तरह से उसका हाजमा हुआ है या नहीं है। तो सुबह जो पित्त होता है वो रात का एक रात की गलतियों के कारण होता है।
रात की गलती के कारण।
तो रात को हल्का खाना खाना, जल्दी हो सके जितना जल्दी खाना और जल्दी सोना, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो ये सुबह का अम्ल पित्त नहीं होगा।
पर सर मुंबई या सिटी की लाइफ में जो हम देखते हैं कि लोग घर पहुंचते ही ग्यारह, साढ़े ग्यारह, कभी कभी बारह बजे, और उनको सपोज़ कि अगर कल्याण डोंबिवली से दादर की तरफ आना है, एक से डेढ़ दो दो घंटे का उनका ट्रैवल है, तो घर फिर मतलब रात को उन्होंने खाया और सुबह बिना नाश्ता किए घर से निकल जाए।
अब बिल्कुल, मतलब गर्म पानी पिए और या फिर सॉल्ट डाला हुआ पानी पिए और निकले, और जब पहुंचेंगे अपने जहाँ पे वो काम करते हैं वहाँ पे पहुँचने तक शायद तीन घंटे हो जाते हैं। तीन या साढ़े तीन घंटे होने के बाद थोड़ा थोड़ी भूख लगने लगती है, तब आप नाश्ता करें। नाश्ता का सामान साथ में लेके जाए टिफिन, और नौ साढ़े नौ बजे नाश्ता करें। ज़रूरत नहीं कि आप सात बजे नाश्ता करो। तो ये ज़रूरी है शरीर के सिग्नल्स को देखना कि सिग्नल्स का मतलब क्या, कि जीर्ण आहार मतलब आपने जो खाया हुआ जो भोजन है क्या वो अच्छी तरह से उसका डाइजेशन हुआ है कि नहीं, ये जानने के कुछ लक्षण बताए शरीर पे।
जैसे कि
तो वो बताइए कि लघुता क्षुत पिपासा से जीर्ण आहार से लक्षणम, उद्गार शुद्धि उत्साहो वेगोत्सर्गो यथोचितः लघुता क्षुत पिपासा च जीर्ण आहारस्य लक्षणम। तो क्या क्या बताया, ये सब संस्कृत में है, ठीक है, तो आपको पता होगा लेकिन जनता के सामने रखना चाहूँगा मैं।
नहीं पता, कुछ भी नहीं पता चला।
तो उद्गार शुद्धि, इसका मतलब है आपको जो डकार आते हैं वो किसी अन्न के स्वाद के नहीं होने चाहिए, उसको अन्न की गंध नहीं होनी चाहिए, शुद्ध डकार आनी चाहिए। पहला लक्षण बताया, ये आप जांचो अपने शरीर पे। बाद में आपको उत्साह लगना चाहिए। बहुत सारे लोग कहते हैं अभी सुबह उठने के बाद उत्साह नहीं लग रहा है, तो उत्साह होना चाहिए।
सर उत्साह मतलब क्या? उत्साह
उत्साह का मतलब है कि आपको काम करने की इच्छा होना और आपको काम करना चाहिए ऐसे लगना और आप काम करने के लिए प्रवृत्त होना, ये जरूरी है। तो उत्साह। वेगोत्सर्गो यथोचिता मतलब क्या कि जो मलमूत्र के जो जिस समय पे उसको शरीर के बाहर जाना है वो अच्छी तरह से बाहर गए, वेगों का उत्सर्ग होना। लघुताक्षुत पिपासा यानी कि हल्कापन महसूस होना। मैं सुबह में उठ गया हूँ और भारीपन लग रहा है, ये ठीक बात नहीं है। हल्कापन महसूस होना, लघुता।
और बाद में लास्ट में बताया कि भूख लगना। हम क्या सोचते हैं कि भूख लगे तो मतलब तो भूख लगना लास्ट में है, और उत्साह, लघुता, इन बातों का जो उल्लेख है वो पहले आया हुआ है। तो ये लास्ट वाली जो है वो भूख और प्यास का, प्यास की संवेदना महसूस होना, ये अगर चीज़ें हो गई, आपके ध्यान में आ गई, तो उसका मतलब है कि आपने पहले खाना जो खाना खाया वो आपको अच्छी तरह से हजम हो गया, अब आप आगे का जाके खा सकते हो। और ऐसे नहीं हुआ तो फिर वो दुष्ट चक्र में शरीर फिर में अटका अटकता है और फिर से अम्लपित्त की निर्मित हो जाती है। तो ये देखना जरूरी है।
तो सर आपने ये जो चार छः चीज़ें बताई कि ये ये अगर आपको लक्षण दिख रहे हैं मतलब खाना हजम हो गया, ये केवल रात के खाने पे ही होता है या?
नहीं, बिल्कुल, ये दोपहर के खाने के बाद भी आप शाम का खाना खा रहे हो, मैं शाम का उल्लेख कर रहा हूँ, रात का नहीं उल्लेख कर रहा हूँ, शाम का खाना खा रहे हो तो आपको ये भी देखना तब भी ज़रूरी है। ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट के पहले, लंच के पहले और डिनर के पहले, तीनों समय आपको ये देखना ज़रूरी है। इसमें से सब लक्षण शायद उपस्थित ना हो, लेकिन दो या तीन तो ज़रूर होने चाहिए।
पर सर कोई ऐसे भी हमें लोग देखने मिलते हैं जो बोलते हैं कि भूख तो बहुत लगती है, मतलब बार बार खाने का मन करता है, बट खाना हजम नहीं होता, क्या ये भी एसिडिटी का टाइप है?
हाँ, तो इसीलिए आयुर्वेद क्या कहता है कि अग्नि क्या है, अग्नि की परीक्षा कैसे करें। आप अग्नि बोलते हो ना, अग्नि शब्द आयुर्वेद में आता है, तो अग्नि की परीक्षा कैसे करें? तो अग्नि का मतलब भूख लगना नहीं है, अग्नि की परीक्षा, भूख तो लगेगा ही, भूख तो लगेगी, लेकिन अग्नि की परीक्षा जरण शक्ति से होती है।
मतलब?
चरण शक्ति मतलब मैंने अभी अभी जो कहा ना, जो लक्षण कहे, हजम होना, तो हजम होने के अगर आपको खाना हजम हुआ तो इसका मतलब आपका अग्नि अच्छा है। कभी कभी जिसको हम कहते हैं कि भूख तो लगती है लेकिन अंदर आगे, इसका मतलब क्या, ये एक तरह की भूख है, वो भूख नहीं है, वो एसिडिटी है, अम्लपित्त है।
और सर हमने अभी थोड़ी देर पहले बात शुरू की थी, मैंने बोला कि सुबह की गलतियाँ बताइए और आपने बोला था कि गलती तो रात से शुरू होती है और आपने खाने के बारे में बताया। सर बहुत सारे लोगों को हमारे कमेंट बॉक्स में लोग बोलते हैं कि रात में आयुर्वेद में तो रात में दूध पीने को बोला है और बहुत से लोग दूध पी के सोते हैं, तो क्या सर ये भी एक गलत चीज़ है?
बिल्कुल गलत है, क्योंकि आयुर्वेद में रात को दूध पीने के लिए कहीं भी नहीं कहा गया। और दूध अगर पीना है, जो आयुर्वेद जब शास्त्र जब इस धरती पे आया तब लोग तब लाइट नहीं थे, बल्ब नहीं थे, ट्यूबलाइट नहीं थी, तो इसके लिए लोग जल्दी सोते थे और शाम को खाना खाते थे, और उनका खाना और सोना इनके बीच में अढ़ाई तीन घंटे का अंतर होता था।
और इसीलिए तब वो अगर दूध लेते तो वो सही है, लेकिन हमारा उतना अंतर नहीं होता, इसीलिए वो गलत है। दूध ये ऐसी चीज़ है जो अच्छी भूख रहने पर ही लेनी चाहिए। मैं फिर से दोहराता हूँ, दूध ये ऐसी चीज़ है जो अच्छी भूख होने पर ही लेनी चाहिए। पेट भर के आपने ब्रेकफास्ट लिया हो, खाना खाया हो, उसके बाद में दूध लेना कतई बिल्कुल ही ठीक नहीं है। इसीलिए हम लोग बोलते ये भी है, जैसे हमने रात, आपने रात की बात कही, वैसे बहुत सारे लोग ब्रेकफास्ट के साथ दूध लेते हैं। जो वो तो विरुद्ध अन्न की बात तो मैंने कही थी, आपके सामने रखी थी। वो हम क्या कहते हैं कि आप उठने के बाद दूध ले लो, आपका पूरा सब काम करो जो भी करना है, उसमें आपका एक घंटा डेढ़ घंटा गुजर जाएगा, उसके बाद में आप ब्रेकफास्ट करो। अगर ये करते हो तो ठीक, इस तरह से।
और सर सुबह के ही एसिडिटी पे ही हम जब बात कर रहे हैं और हम गलतियों के बारे में बात कर रहे हैं, और सर सुबह कई सारे लोगों को आदत होती है कि उठ के पानी पीने की, चार ग्लास पाँच ग्लास, तो ये क्या सही है आयुर्वेद की नज़र से?
पानी पीने की आदत होती है। हाँ। हाँ, तो आपने अपने यूट्यूब चैनल पे भी बहुत बार कहा होगा कि पिबे स्वस्थोपि अल्पशः, मतलब क्या है, स्वस्थ व्यक्ति जो है उसे पानी भी सोच के ध्यान में रख के पीना चाहिए। पानी ऐसे आप सामने रखा है पी लिया पी लिया, ऐसी वाली बात नहीं है। क्योंकि जैसे अगर आपने देखा होगा कि अगर कहीं कहीं पे अगर अग्नि जल रही है मतलब, हाँ, तो उसके ऊपर अगर पानी डाल दिया तो वो अग्नि बुझ जाती है, ज्वाला बुझ जाती है। उसी तरह से पेट में अगर सही मायने में सही क्वांटिटी में अगर आपने पानी नहीं पिया, गलत वक्त पे पिया, तो फिर उससे रोग निर्माण होते हैं। तो सुबह में उठने के बाद आपको तुरंत ही पानी पीना, ठंडा पानी पीना या सादा नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पीना, ये सही बात नहीं है। आप सुबह में उठने के बाद अगर पानी पीना चाहते हो तो आपको सुबह में उठना पड़ेगा। और सुबह मतलब क्या, मैंने अपना अलार्म लगाया वो सुबह नहीं है। मैंने अपना अलार्म सात बजे लगाया, साढ़े सात बजे लगाया, साढ़े छः बजे लगाया, वो सुबह नहीं। आयुर्वेद कहता है कि ब्राह्मी मुहूर्त उत्तिष्ठेत। आपको साढ़े चार पाँच बजे अगर आप उठ रहे हो और जल्दी सोए हो, तब अगर आप पानी पिए, वो भी कम मात्रा में, तो वो सही है। लेकिन आप देर से उठते हो, भूख नहीं लगी है, मैंने कहा था वेगोत्सर्ग नहीं हुआ है, मलमूत्र शरीर के बाहर नहीं गए और आप ज़्यादा मात्रा में पानी ले रहे हो, तो वो ठीक बात नहीं है। इसीलिए आप उष्णोदक यानी गर्म पानी पियो, और वो भी आधा ग्लास तक की मात्रा तक, तो वो ठीक है।
कई लोग सर फिर ऐसे भी बोलते हैं, हम एसिडिटी पे ही बात कर रहे हैं कि वो परेशान तो एसिडिटी से रहते हैं, पर वो बोलते हैं कि सुबह उठ के अगर मैंने तीन चार गिलास पानी नहीं पिया तो मेरा पेट ही साफ नहीं होता।
हम्म। नहीं, ये सब बिल्कुल गलत धारणा है। वैसे चाय की भी है ना, हम चाय पीते हैं तो पेट साफ होता है, ये सब गलत ही धारणा है। और ये चाय का जो हमारे भारत वर्ष में जब उसका ब्रिटिश लोगों के कारण जो यहाँ पे आए हैं, चाय आया, तब से हमें चाय की आदत लगी ना, तो पहले लोग क्या पीते थे?
पहले लोग ऐसे कुछ भी नहीं करते थे, चाय तो बिल्कुल ही नहीं पीते थे। आज भी गांव में ऐसे सारे अच्छे भारतीय लोग हैं जो चाय नहीं पीते, तो उनको ये अग्निमांद्य अम्लपित्त की शिकायत बहुत ही कम रहती होगी। तो ये चाय भी सुबह में उठ के पीना भी गलत ही है। तो इस तरह की आप सुबह में उठने के बाद, मैंने कहा वैसे आप मलमूत्र का विसर्जन हो जाने तक कुछ भी आपको खाना मना है।
और अगर सर सुबह पेट साफ नहीं हुआ तो?
पेट साफ नहीं हुआ तो आप अपने खाने पे ध्यान दीजिए, खाने के समय पे ध्यान दीजिए। वो सब गलतियां आप करते हो। आप क्या करते हो कि खाना बेवक्त खाते हो, जब चाहिए तब खाते हो, और सोचते क्या हो ऑफिस जाने के पहले पेट साफ होना चाहिए। अरे भाई ये क्या आप जैसे ट्यून कर दिए है वैसे मशीन है क्या ये? बॉडी आपके हाथ में बहुत सारी चीज़ें आपके शरीर की नहीं है, ध्यान में रखिए। हमें सोचते हैं कि मेरे हाथ में सब है, नहीं है। शरीर अपने कायदे से चलता है। और आप कभी भी खाना खाओ और सोचो कि नहीं नहीं मुझे साढ़े सात की ट्रेन पकड़नी है तो मुझे साढ़े छः बजे पेट साफ होना चाहिए, ऐसे नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। आपको सब समय पे करना होगा, अच्छी तरह से खाना खाना होगा, तो ये सब है हो जाएगा, ऐसा है।
और नहीं किया तो ये सब acidity या अम्लपित्त।
वो तो बढ़ेगा ही, सब बढ़ेगा ही। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि कब खाना चाहिए।
ऐसे ही सर जब हम कारणों पे बात करें, एक तो पानी हुई, सुबह चाय हुई। कई लोग हैं जो सुबह उठ के आंवला, एलोवेरा, वीट ग्रास और उनको मतलब जो मिल जाए वो सबका एकदम मिलाकर एक एक दो दो ग्लास मारते हो, सोचते सब ठीक रहेगा। क्या ये acidity करता है ये चीज़ें?
हाँ, तो ये सारी आपने जो बताई ना, ये सब आयुर्वेदिक दवाइयाँ ही है ना ये। और आयुर्वेद की बहुत उच्च प्रति की वनस्पतियाँ हैं जिससे हम रोग ठीक करते हैं। तो क्या सुबह में ये लेना ठीक है? तो आयुर्वेद क्या कहता है कि ये सब रस होते हैं, वनस्पतियों के रस होते हैं, और इसे आयुर्वेद में स्वरस कहा जाता है। और ये स्वरस जो है ना, उसकी मात्रा भी आयुर्वेद में बताई है। आयुर्वेद, अब हम तो पहले से ही ये बात पे जोर दे रहे हैं कि आयुर्वेद शास्त्र है, और शास्त्र जो होता है ना, वो हर एक दवाई की डोज बताता है कि किस मात्रा में ये लेना चाहिए। तो स्वरस का जो डोज है, मतलब किसी भी वनस्पति का अगर आप रस निकालते हो तो उसकी मात्रा आधा कप गिलास ऐसी नहीं होती है, नहीं होती है, बिल्कुल नहीं होती है। ये दो चम्मच की तक की मात्रा में ही लेना सेहत के लिए अच्छा है, ऐसे कहा गया है।
बस दो चम्मच?
हाँ बिल्कुल, दस एम एल या ट्वेंटी एम एल तक आप ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हो। दस एम एल की मात्रा स्वरस के लिए ठीक है, तो इतना ही आप स्वरस में लेना चाहिए। तो ये सब जो है, ये बहुत सारे फैड आते हैं, लोग पी लेते हैं, और अपनी प्रकृति को क्या ठीक लगता है?
सर प्रकृति मतलब?
अपनी प्रकृति मतलब आपकी जो प्रकृति है, जैसे कि हम लोग बहुत बार पढ़ते हैं कि वात पित्त कफ तीन दोषों से प्रकृति बनती है, तो क्या आपके प्रकृति को ये खट्टा वाला रस, आंवले का रस, या आपके लिए फ़ायदेमंद या नुकसानदायक है, या आप तुलसी का रस पीते हो तो क्या ज़रूरी है ये लेना, और अभी बाहर कौन सी ऋतु चल रही है, बाहर गर्मी है या ठंडी है, तो ये सब चीज़ें बहुत मायने रखती है। आप ऐसे के अच्छा है आंवला तो अच्छा ही है, तुलसी तो अच्छी है वही, लेकिन आप लेते रहो ऐसी वाली बात नहीं है।
मतलब अच्छा
आप किसी प्रॉपर किसी वैद्य को कंसल्ट करो हाँ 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 हाँ।
कि कितने टाइम तक और कितना लेना है।
पहले ऐसे होता था कि एक फैमिली डॉक्टर जैसी संकल्पना है ना, वैसे एक वैद्य होता था और उससे लोग पूछते थे क्या मैं ऐसे करूँ या ना करूँ।
ओके,
आजकल लोग क्या करते हैं, आजकल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी हो गई है, लोग यूट्यूब देखते हैं और यूट्यूब पे जैसे मैंने कहा वैसे भी सही मायने में आयुर्वेद नहीं जा रहा है, और इसीलिए हम लोग ये कार्यक्रम जो कर रहे हैं वो उसका उसकी जो अवधारणा है, हमारी जो सोच है वो इसी तरह इसीलिए ही कि हम शास्त्र रखें सामने, तो ये गलतियाँ ना करें सुबह में उठ के रस ले।
गाइडलाइन
देखिए अगर लेना है तो आप सही किसी को कंसल्ट करके ले लें।
मस्त। सर बहुत मेरे जो फॉरेन के पेशेंट हैं और इंडिया में भी ऐसे देखने मिलते हैं कि उन लोग के पास टाइम नहीं रहता, तो वो क्या करते हैं कि दो दिन का खाना एक ही दिन बना देते हैं या खाना रात को बना के उसको,
दो दिन का छोड़ो, महीने भर की रोटियां यहाँ से इंडिया से पार्सल लेके जाते हैं लोग और फ्रिज में रखते हैं और एक महीना चलाते हैं वो रोटियों पे।
तो क्या वो सही है? वो
तो कैसे होगा? इसी को पर्युषितान्न कहा गया है आयुर्वेद में। जो फ्रिज में आप रोटियां रखे, बना के चपाती रखे, फिर वो माइक्रोवेव में गर्म करके खाए, ये सब मतलब परदेश में, फॉरेन कंट्रीज में चलता होगा, लेकिन ये शरीर के लिए ठीक नहीं। आयुर्वेद में इसका आ, आ, एक स्पष्ट रूप से विरोध किया गया है कि ऐसे खाने से शरीर में अग्निमांद्य होता ही है। और सिर्फ रोटी नहीं, हाँ, और फॉरेन क्यों, यहाँ पे लोग करते हैं, यहाँ पे लोग खाना बना के रखते हैं।
जैसे ब्रेड ये सब उसी में आता है,
नहीं, ब्रेड तो लोग लाते हैं, लेकिन वो तीन तीन साल, तीन तीन दिन पुराना ऐसे भी होता है, चार दिन पुराना होता है। उसके एक्सपायरी डेट लिखते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप वो एक्सपायरी डेट के लास्ट दिन आया खाओ तो भी वो सही है, ऐसा होता नहीं है। तो ये सब ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि ये सब पर्युषितान्न है, बासी खाना है और ये नहीं खाना चाहिए। भले आप उसको प्रिजर्व करो, आप प्रिजर्व करो करोगे उसको, रोटी को रोटी के स्वरूप में रहेगी, लेकिन वो तीन दिन चार दिन एक महीना अगर रहेगी फ्रिज में तो क्या उसके गुणों में अंतर नहीं होगा? आयुर्वेद सोचते हैं कि गुणों में अंतर होगा, वो हजम नहीं होगी, उसमें गुरु गुण बढ़ेगा। गुरु का मतलब है कि डाइजेस्ट होने के लिए कठिनाई वो होगी उसमें।
भारी हो जाए।
तो ये सब चीज़ें हैं और आपको ये ध्यान में रखनी चाहिए। इस सब बातों पे हम क्यों बात कर रहे हैं?
तो आयुर्वेद ये सोच रहा है, सोचता है कि दवाइयाँ सब बाद में आती है और बाकी सब लोग क्या सोचते हैं, डॉक्टर क्या सोचते हैं कि दवाई से हम सब ठीक कर देंगे, ये ऐसी बात है नहीं। और अम्लपित्त के बारे में हम बात करेंगे तो अम्लपित्त तो आयुर्वेद में कहा है कि पथ्य साध्य व्याधि है।
पच्चीस सर मतलब
हाँ, तो ये मतलब ऐसा हुआ कि अगर आप परहेज करेंगे, आपका लाइफस्टाइल ठीक करेंगे, आयुर्वेद में जो हेतु बताए गए हैं कि जिससे अम्लपित्त होता है वो अगर आप ठीक करेंगे, आयुर्वेद सिर्फ ये नहीं बताता, अगर हम हेतुओं पे बात कर रहे हैं तो अम्लपित्त का हेतु क्या है, एक लाइन में लोग कह देते हैं हरी वरी करी। हरी वरी करी मतलब क्या, जल्दीबाजी में खाना, काम करना, हरी। वरी मतलब क्या, चिंता। और करी मतलब क्या, वो मसाला वाली करी, मसाला करी। तो ये इन तीन चीज़ों से ही सिर्फ है नहीं, आयुर्वेद में हम जो अब बात कर रहे हैं इनमें किन बहुत सारे ऐसे व्याधियों का, ऐसे लक्षणों का, व्याधियों का जिससे जन्मते वो हेतुओं का उल्लेख आयुर्वेद में किया गया है, जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं।
सर हम कारणों की बात कर रहे हैं और कारण पे इसलिए हम फोकस दे रहे हैं, जैसा कि आपने बताया कि कोई भी बीमारी ठीक करना है तो पहले हेतु उसके कारण ठीक करो, कारण ठीक नहीं करोगे और सोचोगे केवल गोली खाते जाओ तो कुछ नहीं होने वाला, ऐसा आयुर्वेद का कहना है। तो सर इन्हीं कारणों में एक और चीज़ आजकल बहुत सारे लोग करते हैं, तो आप अपने राय उस पर ज़रूर दीजिए कि लोग कई लोग सर सोचते हैं कि ठीक है acidity हो रही है, मैं पानी पी लेता हूँ और उसको उंगली डाल के निकाल देता हूँ, बस हो गया। तो क्या ये सही तरीका है acidity के लिए ठीक करने का, या ये कारण बन सकता है acidity का?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि आयुर्वेद में इस तरह का आप पेट में अगर एसिड बना हुआ है और खाना अच्छी तरह से हजम नहीं हुआ है, वो भी वहाँ पे है, और उसके खट्टे डकार आना, हृदकंठ दाह यानी कि कंठ में और अन्ननलिका जहाँ पे होती है वहाँ, वहाँ पे सीने में जलन होना, ये सब जो अगर लक्षण है और अगर आपने वो उल्टी करके निकालने की कोशिश की और नमक का पानी पी के, बहुत सारे बार नमक नमक का पानी पीते तो बहुत बार वो नमक का पानी आधा निकलता है, आधा वहीं पे रह जाता है। तो वो भी एक नमक का पानी जो पेट में रह गया वो खुद एक अम्लपित्त का कारण है।
ओके,
ये ही बात ध्यान में रखिए। और इस तरह से अगर आप वमन करेंगे तो उसको असम्यक वमन करके आयुर्वेद में कहा गया है। अगर अम्लपित्त का रोगी असम्यक वमन यानी कि अच्छी तरह से उल्टी कर, कर ना सका तो वो और एक व्याधि को जन्म देता है जिसे हम शीत पित्त कहते हैं, यानी कि अर्टिकेरिया जिसे कहते हैं। शरीर पे लाल चकत्ते निर्माण होते हैं और उसको बहुत ही ज़्यादा खुजली आती है और शरीर पे वो फैलते हैं और बहुत ही मुश्किल से ये व्याधि ठीक हो जाता है। उसके लिए भी लोग एंटी एलर्जिक दवाइयाँ सालों से लेते रहते हैं, एंटासिड जैसे लेते हैं वैसे। तो इस तरह से आप गलती से वो करोगे तो दूसरे व्याधि को जन्म दोगे। तो ये करना, वमन करना, ये ठीक बात नहीं है। आयुर्वेद में पंचकर्म में जो बताया गया है उस तरह से शास्त्रोक्त विधि अनुसार वमन करेंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा। ये वमन की जो बात है ये योग में भी कही गई है, योग शास्त्र में।
योग शास्त्र।
लेकिन योग शास्त्र में भी वो वमन करने की एक अपना तरीका है और वो कहते हैं कि महीने में आप दो बार सिर्फ ऐसा वमन कर सकते हो। बहुत सारे लोगों को ये आदत पड़ जाती है और वो रोज या हफ्ते में दो तीन बार ऐसे कर लेते हैं और सोचते हैं कि जो भी गंदा अंदर है वो हमने निकाल दिया, लेकिन ऐसा नहीं होता। और वो करने से बहुत बार एसिड ऊपर आके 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 फिर जो हमने जो आज की समस्या है जिसे हम जी आर डी कहते हैं, वो व्याधि की भी निर्मित होती है, जिसमें रिफ्लक्स डिसीज जिसे कहते हैं कि पित्त ऊपर आता है। और ये जो अन्न की नलिका है वो जहाँ पे आमाशय को मिलती है वहाँ पे एक स्पिंक्टर होता है, द्वार होता है, और ये द्वार हमेशा बंद और खुला रहता है।
ओके,
जब आपने खाना खा लिया, आपका मन भर गया, आपने खाना खाना बंद किया, तो वो द्वार बंद हो जाता है। और जब तक ये खाना हजम नहीं होता तब तक वो डाइजेस्ट नहीं होता, दो घंटा वो बंद रहता है। लेकिन ये उल-, अब अगर आप उल्टी करते रहे रोज़ तो ये स्पिंक्टर जो है उसकी इलास्टिसिटी कम हो जाती है और आगे आप और भी बाद में मुश्किल में पड़ जाते हो। तो ये नहीं करना चाहिए आपको।
सर आपने कमाल की बात बोली जी आर डी के बारे में, और इसके बहुत से पेशेंट्स हमें देखने मिलते हैं और सर वो सोचते हैं कि ठीक है जलन हो रही है, ये आ रहा है, एंटा एसिड खा लो ठीक तो हो गया। तो ये जो इतना ज़्यादा आजकल एंटा एसिड इस बीमारी के लिए खाया जाता है, क्या वो सेफ भी है?
हाँ, तो इसके बारे में भी बहुत सारी रिसर्च और लोग इसके बारे में सोच रहे हैं और साइंटिस्ट उसके बारे में काम कर रहे हैं। बात ऐसी है कि आप अगर ये प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स है, जैसे कि बहुत सारी दवाइयाँ जो फेमस है, जैसे ओमेप्रेजोल, पेंटाप्रेजोल करके दवाई, रेबेप्रेजोल, ये दवाइयाँ जो है, ये दवाइयाँ अगर आप देखेंगे तो ये दो हफ्ते से ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, ऐसा उनको उनके बारे में कहा गया है फार्माकोलॉजी में। लेकिन लोग वो लेते रहते हैं, जैसे आपने कहा कि आज गोली नहीं मैं ठीक रहा, और आज गोली ली और मैं कुछ भी अत्याचार करने के लिए मेरे पेट के ऊपर फ्री हूँ, तो इससे वो व्याधि ठीक नहीं होती। क्या होता है, over use of this drugs, over use of antacids, इसके बारे में भी आप आगे जाके लोग सोच रहे हैं। उसमें एक बहुत बड़ी बात है कि आजकल जो रिसर्च हो रही है वो माइक्रोब्स के ऊपर हो रही है। हमारे जो आंत है ना, उसमें बहुत सारे ऐसे जीवाणु जीव जंतु है जो कि हमारे शरीर का स्वास्थ्य बरकरार रखते हैं, वो शरीर के लिए उपयोगी है, उनकी कॉलोनीज होती है। और आगे जाके जो हमारा मेडिसिन है ना, जो मॉडर्न मेडिसिन, उसका जो रिसर्च चल रहा है और उनकी जो आगे जाके फार्माकोलॉजी जो नए नए दवाइयाँ आएगी ना, तो ये सिद्धांत पे आएगी कि हम वो माइक्रोब्स को कैसे हेल्दी रखें। अगर आप एंटासिड ज़्यादा देर तक लेते हो, ज़्यादा दिनों तक लेते हो, तो इनकी कॉलोनीज नष्ट हो जाती है और वो स्वास्थ्य के लिए बहुत बिल्कुल हानिकारक है, क्योंकि ये माइक्रोब जो वहाँ पे पनपते हैं वो पूरे हमारे ब्रेन से लेके साइकोलॉजी से लेके बहुत सारे शरीर में जो एक सिस्टम्स हमारे चलते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, हमारी इम्यूनिटी है, हमारे ब्रेन्स के फंक्शन है, इन सबसे उनका बहुत नज़दीकी ताल्लुकात है, नज़दीकी उनका संबंध है। तो ये एंटासिड उनमें सब गड़बड़ करा देते हैं और बाकी एंटासिड से जो बाकी जो हड्डियाँ कमज़ोर हो जाना, फिर इंडाइजेशन होना, बाद में हेडेक होना, ऐसे और भी आगे जाके तकलीफ हो ही जाती है। तो इसका ओवर यूज़ बिल्कुल ही ठीक नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए और जितने जल्दी हो सके वो स्वास्थ्य के लिए बंद करनी चाहिए। और वही हम बोलते हैं ना कि दवाइयाँ लेते रहे और डिसीज भी रहे, क्या ये स्वास्थ्य स्वास्थ्य नहीं है ना। स्वास्थ्य की व्याख्या क्या है कि आप आप इस मुकाम तक पहुंच जाओ कि आप दवाइयाँ भी ना लो और ठीक भी हो जाओ। ये कब होगा? तो उसके लिए आपको आयुर्वेद को ही आगे जाके उसका ही अवलंब करना होगा।
कि एंटा एसिड से आप एक सिम्टम्स तो दबा लोगे, एक बीमारी को दबा लोगे, बट पूरे शरीर का सत्यानाश आप कर लोगे। गट हेल्थ आजकल वो जिसकी सर बात करते हैं। सर आप बता रहे थे कि एंटा एसिड लेते हैं और उससे हड्डियां खराब होती हैं, ठीक? तो मतलब क्या ये एसिडिटी बीमारी अगर दबाई जाए या इसको लंबे टाइम तक इग्नोर करें तो क्या इससे और भी बीमारी हो सकती है?
बिल्कुल। तो आप अगर इसके इस प्रश्न के अनुरोध से हम जैसे हेतुओं पे बात की है ना हमने, तो आगे जाके एक दूसरे महत्वपूर्ण मुद्दों पे मुद्दे के ऊपर बात करेंगे। इसे आयुर्वेद में संप्राप्ति कहते हैं। संप्राप्ति संप्राप्ति मतलब क्या कि ये आम्लपित्त जो शरीर में व्याधि हुआ है, इसमें क्या घटना घटी, शरीर में क्या हुआ ऐसे ही कि जिससे ये व्याधि बन गया। तो इसकी एक बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप शरीर में जो घटनाएं होती है उसका सही मायने में वर्णन काश्यप संहिता में आया हुआ है।
प्लीज़ प्लीज़ बताइए।
और वो उन्होंने कहा है वहाँ पे कि ये अम्लपित्त शरीर में कैसे बनता है। तो पहले दोषों का प्रकोप होता है, आप ठीक तरह से जान लो क्या क्या होता है। दोषों का प्रकोप होता है, दोषों का प्रकोप होने के बाद, और वो प्रकोप होता है इसका
सर सॉरी एक मिनट रोकना चाहूँगा। सर हमारे बहुत से व्यूअर्स नॉन संस्कृत मतलब हैं, तो थोड़े उस शब्दों को भी सर आप प्लीज़ एक्सप्लेन करते जाइए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं उसके बारे में आगे, हाँ हाँ हाँ। दोष ये तो शब्द मेरे ख्याल से अभी पता है लोगों को, वात पित्त कफ ये तीन दोष है जो शरीर का पूरा स्वास्थ्य का संचालन करते हैं। वो हमारे कुछ गलतियों की वजह से बिगड़ जाते हैं। गलतियों की बात हमने की, हेतुओं की बात की, वो बिगड़ जाते हैं। और बिगड़ जाने के बाद वो पहली चीज़ क्या करते हैं, तो वो शरीर के अग्नि को मंद कर देते हैं। अग्नि को मंद करने, मंद होने के बाद क्या होता है, ये जो रोगी है, जो खाता है पीता है, उसके, उसको उसके खाने की एक विदग्धता नाम की एक चीज़ शरीर में बढ़ जाती है। उसको अच्छी तरह से उसका पचन नहीं होता और विदग्धता बढ़ जाती है, अन्न को विदग्धता प्राप्त हो जाती है, ऐसे आयुर्वेद में कहा गया है।
विदग्धता मतलब जलन।
जलन, बिल्कुल जलन जैसा, जलन जैसे लक्षण वहाँ पे निर्माण हो जाते हैं, विदग्धता निर्माण होती है। और क्या होता है, जो शरीर में आहार रस निर्माण होता है, हम जो खाना खाते हैं उसका एक न्यूट्रिएंट जूस बन जाता है जो शरीर को, पूरे शरीर को एक नरिशमेंट देता है। तो ये आहार रस जो है वो भी अम्ल बन जाता है।
ओके, ये जो नरिशमेंट वाला पार्ट है इसके अंदर अम्ल बन
हाँ, वो अम्ल बन जाता है, मतलब वो अम्ल पित्त जो है, आयुर्वेद कहता है कि ये सिर्फ स्टमक या आमाशय तक सीमित रहने वाली चीज़ नहीं है। और इसी में आपके प्रश्न का उत्तर है कि रसधातु तथा अम्ले, ये काश्यप संहिता कहता है, यानी कि काश्यप संहिता में कहा गया है। इसका मतलब क्या है, वो आहार रस जो है वो भी अभी अम्ल बन गया। पेट में तो अम्लता है ही, जो पेशेंट को महसूस होती है कि भाई अम्ल गंध, अम्ल डकार आती है, खट्टे डकार आते हैं, या मुंह का स्वाद खट्टा हो जाता है, ये खट्टापन उसको महसूस होता है।
डकार आती है,
लेकिन ये जो आहार रस है ये भी अम्ल बन गया।
तो बाहर रस भी वो खट्टापन उसके आकर वो भी
हाँ, और आपने जो अभी कहा कि उससे क्या होता है, तो ये आहार रस जो अम्ल बन गया, इससे शरीर में सप्त धातुएं निर्माण होती है आहार रस से। तो अच्छा आहार रस जो है वो रस को बनाएगा, फिर रक्तों को बनाएगा, फिर हड्डियां मजबूत होगी, ये सब आहार रस का काम है। अगर ये अम्ल बन गया तो ये हमारे जो सिस्टम यानी धातु है, जो हमारे स्रोतस जिसको सिस्टम कहते हैं, और उस उसमें धातु बनते हैं, तो ये धातु जो है उन पर ऊपर भी अम्लता का असर होता है, और ये असर होने की वजह से और सारी व्याधियां निर्माण होती है। जैसे अगर ये आहार रस आगे जाके अम्ल होके अगर रस धातु के ऊपर उसका इफेक्ट हुआ समझो, तो उसकी वजह से बाल सफ़ेद होना, बाल गिरना, ऐसी समस्याएं खड़ी होती है। अगर ये रक्त धातु में अम्लता पहुंच गई तो फिर शरीर पे फोड़ो फुंसियाँ आ जाना,
जो आपने शीत पित्त जैसे बीमारियां बोली,
हाँ जैसे कहा वो वाला हो जाना, या फिर वो हड्डियों में चला गया तो फिर वहाँ पे हड्डियाँ कमज़ोर हो जाना, ये हो जाता है, और उसको भी, उसका भी हो जाता है।
ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी
अगर आगे जाके शुक्र धातु पे उसका असर हुआ तो फिर स्पर्मेटिक काउंट कम हो जाना, इतने तक ये अम्लपित्त में होने वाला अम्ल स्वरूपी आहार रस इन सारी व्याधियों को जन्म दे सकता है, ऐसा आयुर्वेद का मानना है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अम्लपित्त ये छः सेकंड वाली बात नहीं है आप जो बोल रहे थे, ठीक है ना। तो ये ए हो गया, तो ये अम्ल रस बन गया। इसके बाद भी जो हमारा लालची पेशेंट है वो ये लक्षण होने के बाद भी खाना पीना छोड़ता नहीं है। वो उस हाँ, वो पानी पूरी है, वड़ा सांभर है, सैंडविच है, अब जितना बोले बोलोगे ना उतना समय कम है, तो इसके लिए ऐसे सब खाते ही रहता है।
या पूरी चाय, कॉफ़ी, जूस, हाँ,
तो उससे फिर से शरीर में, आमाशय में, मतलब तीसरे स्टेज में शरीर में जो पित्त जो है उसको शुक्तता आती है, ऐसे कहा। अभी शुक्तता क्या है? तो शुक्त का मतलब है आज की भाषा में उसको विनेगर कहते हैं, और विनेगर जो है वो अत्यंत अम्ल है,
विनेगर, ओके,
अत्यंत अम्ल है। अगर विनेगर आपके हाथ से गलती से गिर गया टाइल पे, ज़मीन पे गिर गया टाइल्स पे, तो वहाँ पे वो सफ़ेद धब्बा पड़ जाता है। अगर आपने वो तुरंत नहीं उसको साफ़ किया तो वैसा ही रहता है, इतना उसमें अम्लता होती है उसमें, तो ये अम्लता वहाँ पे पनपती है।
सही बात।
और फिर इसके बाद जो होता है वो ये है कि आप पथ्यकारक खाना खाओ या अपथ्यकारक खाना खाओ, सिर्फ दाल चावल पे रहो या अपथ्य करते रहो, कुछ भी खाओ, उसका अम्ल ही होगा। इस तरह से वो लास्ट एंड तक ये पहुंच जाता है। इस तरह से आयुर्वेद में एक बहुत अच्छी संप्राप्ति यानी क्या-क्या घटनाएं घटती है इसका बहुत ही सुंदर शास्त्रीय वर्णन किया है। और काश्यप संहिता इसका एक सुंदर उदाहरण भी देती है, वो आपके सामने में आपके आ, हाँ व्यूवर्स के, आपके द्वार से व्यूवर्स के सामने रखना चाहता हूँ।
जो व्यूअर्स हैं हमारे,
वो ये है, वो क्या कहते हैं कि आ, ये जो अगर आपने एक बर्तन में दूध डाला, ठीक है, और वो बर्तन में अगर छोटा सा दही का कण गलती से रह गया हो, बर्तन साफ नहीं किया, हाँ, और थोड़ा सा उसमें पहले दही रखा हुआ था या कुछ खट्टी चीज़ रखी हुई थी, दही रखा हुआ था, तो वो छोटा सा कण भी अगर रह गया गलती से और आपने उसमें दो लीटर तीन लीटर दूध डाल दिया, तो छोटा सा दही का कण भी पूरे दूध को फाड़ देता है।
देगा, फाड़ देगा।
उसी तरह से ये उदाहरण बताया काश्यप संहिता में। मैंने काश्यप संहिता का जिक्र आपको किया था कि ये ईसा पूर्व छठी सदी का ग्रंथ है, उसमें ये उदाहरण दिया हुआ है।
तो ये दो जो वहाँ पे वो दही जैसे फाड़ देता है, वैसे अपने पेट में जमा हुआ अम्ल गुणोदिक्तम पित्तम अम्ल पित्तम, अम्ल गुण से उद्रिक्त हुआ पित्त शरीर में वो आमाशय में ऐसे जम जाता है कि आप कुछ भी खाना खाओ उसका अम्ली भाव ही होगा, उसको अम्लता ही आएगी, इस तरह से वो बन जाता है। तो इस तरह से अम्लपित्त की उत्पत्ति होती है, ऐसे हमारे ग्रंथकार कहते हैं।
तो जिसको सर,
तो ये सिर्फ आप पित्त को दबा दें, पित्त का स्राव कम करने वाली दवाइयाँ ले तो ये ठीक नहीं होगा, जैसा कि एंटासिड्स। ये आयुर्वेद सोचता है। आयुर्वेद क्या सोचता है? पहले स्तर से शुरू करो। पहला स्तर क्या था? त्रिदोष जो है वो अग्नि को बंद कर देते। तो जब तक आप अग्नि को नहीं बढ़ाओगे तब तक ये रोग ठीक नहीं हो।
तो आजकल सर जो शब्द चलता है कि एसिडिक बॉडी, एसिडिक बॉडी, क्या
वो यही है ना, वो एसिडिक बॉडी मतलब क्या, तुम्हारा आहार रस अगर अम्लतापूर्ण हो गया तो शरीर में फैलेगा और फिर वो जो पेशेंट है वो एक लक्षण को महसूस करेंगे जिसे क्लम कहा है।
क्या
क्लम कहा है। ये क्लम क्या चीज़ है? तो क्लम ये चीज़ है कि आप श्रम करते हुए ना करते हो या श्रम करते हो, श्रम करने वाला जो आदमी है उसको थोड़ी देर के बाद एक थोड़ा एक दर्द या फिर थकान महसूस होती है।
दर्द या थकान,
क्लम ऐसी चीज़ है कि आप श्रम ना करते हुए भी आप आराम से बैठे हैं, खाना खा रहे हैं, आपको अम्लपित्त अगर है तो श्रम ना करते हुए भी आपको ऐसे महसूस होगा कि आपने बहुत कुछ मैलों तक आपने चला है या आपने बहुत कुछ काम किया, ऐसे महसूस होगा। इसको एक शब्द है फटीग। और लोग कहते हैं कि हमें बिल्कुल ऐसा उत्साह नहीं है, फटीग लग रहा है, हमको ऐसा लग रहा है कि हमने बहुत काम किया, एक सुस्ती है। और आपके पास टॉनिक मांगने आते हैं कि भाई हमें ऐसा टॉनिक दो कि जिससे हमें वो फटीग जाए, हमारा वो उत्साह बढ़े, हमें वो ऐसे लगता है कि कुछ काम ना करे, बहुत काम कर लिया, इतनी बाद में जो शरीर में वेदना होती वैसी हुई होती है हमें। तो ऐसे पेशेंट जो है वो अम्लपित्त के शिकार होते हैं। उनका अम्लपित्त ठीक करने से इनकी ये थकावट वाली जो है ना संवेदना वो ठीक हो जाती है। इनको टॉनिक की ज़रूरत नहीं होती, इनको अग्निवृद्धि के दवाइयों की ज़रूरत होती है, अम्लपित्त ठीक करने वाले दवाइयों की ज़रूरत होती है, इनको सही मात्रा में लंघन की ज़रूरत होती है। ऐसा है,
तो कुछ लोग काम करके थकते हैं और एसिडिटी का पेशेंट बिना काम और थका हुआ ही उठता है, सो के उठने के बाद भी थका हुआ रहता है।
ना काम के थकता है ऐसा।
तो सर ऐसे लोग आजकल बहुत सारा फैट चल रहा है कि प्रोटीन पाउडर से लेके ये टॉनिक, च्यवनप्राश, ये वो, इतने सारे आइटम चल रहे हैं। तो अगर किसी को एसिडिटी है और वो प्रोटीन पाउडर और ये सब ले रहा है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा?
आ, मतलब फ़ायदा होगा, थोड़ा बहुत होगा भी, प्रोटीन है तो एब्सॉर्ब हो जाएगा शरीर में, लेकिन वो अग्निमांद्य ही करेगा, वो अम्लपित्त और बढ़ाएगा।
जैसे मैंने कहा था पहले कि दूध पीना, लोग क्या करते हैं कि दूध पीते हैं क्यों कि मुझे वो जलन कम हो जाए, लेकिन दूध इटसेल्फ खुद ही अम्लपित्त को फिर से बढ़ा देता है, तात्कालिक शमन करता है, जलन का तात्कालिक शमन हो जाता है, लेकिन फिर से अम्लपित्त बढ़ाता है। वैसे वाले प्रोटीन के जो अगर शेक पियेंगे आप, प्रोटीन शेक पियेंगे या प्रोटीन लेंगे तो शरीर को वो प्रोटीन मिलेगा, लेकिन वो जब तक वो स्टमक में है एब्सॉर्ब होने के पहले, तब तक वो अम्लपित्त को ही जन्म देगा। ये आप ध्यान में रखिए। तो ये हेवी खाने के लिए ऐसी चीज़ें जो खाने से शरीर में अम्लता निर्माण हो, वैसी वाली चीज़ें नहीं खानी चाहिए। इसमें ये सब चीज़ें आती है जिसको गुरु अन्न कहा है।
सर यहाँ अभी कुछ लोग को Confusion होता है, मुझे भी था कि आप बोलते हो अम्लपित्त, अम्लपित्त मतलब पित्त की बीमारी, और पित्त मतलब बहुत सारे लोग सोचते हैं कि आग है पेट के अंदर, शरीर के अंदर, पित्त मतलब आग, तो दूध तो ठंडा है तो दूध पी लो पित्त ठीक हो जाएगा। आप बोल रहे हो दूध से acidity होगी।
हाँ, तो वही तो मैं कह रहा था कि काश्यप संहिता में जैसे बताया गया कि गोरस यानी कि इस दूध, दूध और दुग्धजन्य पदार्थ, ये दूध, दही, छाछ, चीज़, पनीर, ये सब अम्लपित्त बढ़ाने वाले सब पदार्थ है।
क्यों?
क्योंकि ये वास्तविक मात्रा में हमने जैसे कहा कि अम्लपित्त अग्निमांद्य का रोग है, बीमारी है, जिसमें भूख कम हो जाती है, अन्न सही मात्रा में पचता नहीं है, तो इसमें ऐसी सब हेवी प्रकृति से गुरु अगर ये पदार्थ खाए जाए तो अम्लपित्त बढ़ेगा ही, और ये कम करने के बाद ही पेशेंट ठीक हो जाते हैं, ऐसा है।